इंडियन एविडेंस एक्ट के चैप्टर सेकेंड में दियेगे प्रोविजन जो कि सेक्षन 45 से लेके सेक्षन 51 तक दिये गए हैं ये डील करते हैं रिलेवेंसी अब दा ओपिनियन्स आफ थर्ड पर्सन वैसे तो अगर देखा जाए तो ये जनरल रूल आफ एविडेंस के एक्सेप्संस या अपवाद माने जाते हैं क्योंकि जनरल रूल आफ एविडेंस ये कहता है कि कोर्ट की प्रोसीडिंग के दवरान वही चीजे प्रस्तुत की जानी चाहिए वही फैक्स प्रस्तुत किया जाने चाहिए जो कि एक विटनेस ने खुद से देखा होता है खु सामान ने प्रकति से हटके होते हैं तो ऐसी कंडिशन्स में किसी एक्सपर्ट की किसी थर्ड पर्सन की ओपिनियन लिया जा सकता है जिसके द्वारा उस केस के कंक्लूजन तक उसके निशकर्स तक आसानी से पहुँचा जा सके तो आज की वीडियो में हम इसी एक्सपर्ट उपिनियन के बारे में इसके मीनिंग क्या है किन व्यक्तियों को एक्सपर्ट कहा जाता है और इसके अलावा इसके क्या क्या प्रोविजन्स हैं कौन कौन के टाइप से इसमें एक्सपर्ट उपिनियन दिये गए हैं इन सब के बारे में बात करने वाले हैं तो बिना किसी अ पांच सब्जेक्स में special knowledge रखता है, एक महारत रखता है, जिसमें पहला जो subject है, वो foreign law का है, दूसरा science का, तीसरा art का, चौथा handwriting का, और पांचवा finger impression का है, इस subject में अगर कोई विक्ती अपने खुद के knowledge से, अपने observation से, या अपने experience से, या अपने study की वज़े से, जिसमें उस में कुछ special skills रखता है, special experience रखता है, तो वो expert कहा जाएगा, इसमें कई cases के बाद, या establish किया गया है, या setup किया गया है, कि एक expert बनने के लिए जरूरी नहीं है, कि विक्ती के पास एक formal certificate ही हो, या एक विक्ती अपने experience की वज़े से भी expert कहा जा सकता है, मान लीजिए, अगर क इसके पास experience है, तो वो इसमें अगर वो अपना opinion देता है, तो यहाँ पी ये उसका opinion, expert opinion के नाम से जाना जाएगा, उदाहरन के तौर पर medical officer, explosive expert, ballistic expert, fingerprint expert, इसके अलावा धेर सारे experts हैं, जो इसके अंतरगत अपना opinion दे सकते हैं, तो आप इसमें सबसे पहला सवाल ये आता है, कि अखिर एक court को expert opinion की आवशकता ही क्यों पढ़ती है, तो जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं, इसकी आवशकता principle of necessity पे base है, यानि कि अगर किनी cases में किसी proceeding में ऐसा होता है, कि ये technical matters related होते हैं, जिसमें एक विशेस प्रकार की ग्यान की आवशकता है, एक special knowledge की matters में, opinion के मामले में ताकि conclusion पे जल्दी से पहुचा जा सके, किसी भी party के साथ किसी तरह का अन्याय न हो, तो इसमें एक expert opinion की आवशकता पड़ती है, जैसे मालीजे कि कि किसी case में question ये है कि क्या एक ही मृत्यू जहर देने से हुई है, तो इसके अंतरगत एक medical officer का opinion, expert opinion कहा ज officer जानता है कि poison की वज़े से मरे हुए व्यक्ति के अंदर उसकी body में क्या-क्या symptoms दिखते हैं, क्या-क्या लक्षन दिखते हैं, तो वो सही तरीके से बता सकता है कि इसमें व्यक्ति की मृत्यू poison से हुई है, या किसी और चीज की वज़े से हुई है, तो अब अगला सवाल इनके evidentry value के बारे में हैं, कि expert opinion की evidentry value क्या होती है, तो S. Gopala Reddy vs. State of Andra Pradesh और दर्शन सिंग vs. State of Harjana, दोनों के case में court ने ये observation दिया था, कि एक expert opinion एक weak type of evidence है, और इन पे कभी भी court को lay down पूरी तरह से नहीं करना चाहिए, ये किसी भी case के लिए sole basis for conclusive proof नहीं हो सकते, एक case के अंतरगर जब भी expert opinion लिया जाएं, तो उनकी corroboration की भी विवस्ता की जानी चाहिए, इनको cross examination के थूरू check भी किया जाना चाहिए, और उसके बाद ही इनको use में लिया जाना चाहिए, वसे इन cases के अलावा कई cases में ये भी कहा गया था, कि एक expert opinion कहीं भी court के उपर binding नहीं होते ये court का discretionary matter होता है, court को अगर ये reasonable लगते हैं, तभी ये expert opinions को consideration में लेंगे, अब अगला सवाल एक conditions के बारे में है, कि अगर एक condition आती है जहाँ पे एक तरफ eye witness के बयान है और दूसरी तरफ expert opinion है, तो क्या एक court expert opinion को consideration में लेगी, उनको जादा मानिता देगी, या फिर eye witness के बयान को जादा मानिता देगी, तो इसके बारे में कई cases में, कई सारे cases में ये establish किया गया है, कि अगर ऐसी conditions कभी सामने आती है, तो इन condition में court हमेशा पूरी तरह से विश्वास करेगा एक eye witness के बयान पे, क्योंकि expert opinion तो होते के वले एक opinion ही है, इसलिए इनकी evidentry value एक eye witness के बय प्रूफ किया जा सकते हैं, जहाँ पर सबसे पहले उन तरीके से, उन वेक्तियों के तरीके से प्रूफ किया जा सकते हैं, जिन्हें इस विशे में महारत हासिल है, उन्हें अच्छा खासा skilled हैं, वो उन्होंने अच्छा खासा पढ़ाई की हैं, और दूसरे point के अंत्रगत के direct reference लिया जा सकते हैं, जो कि इस foreign government के authority के अंत्रगत print किये गए हैं, दूसरे subject के अंत्रगत science और art आते हैं, यहाँ पर science और art से हमारा मतलब वो सारे discipline से हैं, उनका scope उन सारे discipline पे उन सारे subject पे जाता है, जिनको एक systematic तरीके से present किया जा सकता है, इसके scope को थोड़ा और broad करत हो, यह कहा गया है, किसमे science और art के अंत्रगत कोई जड़ूई नहीं है, कि कोई एक skilled चीज ही आए, जिनके बाकाइदा certificate या diploma ही दिये जाते हो, इसके अंत्रगत हमारे सामान जीवन से, daily, रोजमर्रा की चीजों से related, सारे traits, सारे handicrafts और बाकी के professions भी आते हैं, तीसरे subject handwriting के ह जहां पर इस code में दिये गे provision के अंसार एक handwriting, एक handwriting expert द्वारा, दो documents को लगभग बराबर compare करके निकाले जा सकते हैं, जहां पर पहला original document होगा और दूसरा suspected document होगा, code की द्वारा कई cases में ये भी कहा गया है, कि handwriting weak evidence है, weak type का evidence है, और इस पे पूरी तरह से code को lay down नहीं करना चा बैलिस्टिक के अंतरगत fingerprint expert आते हैं, fingerprint expert के opinion भी same as other experts की तरह relevant होते हैं, लेकिन इसमें भी code द्वारा ये कहा गया है, कि fingerprint expert के भी opinion को भी पूरी तरह से conclusive proof नहीं माना जाना चाहिए, इसमें बाकी के circumstances, बाकी के proof से भी इनको prove किया जाना, उनका सहारा लिया जाना इसमें आव इसमें हमारा मतलब किसी गन से चले bullet या cartridge के द्वारा उनको trace करके उनका पता लगाना कि अखिरिये कितने बजे चले होंगे, उनकी timing क्या रही होगी, और ये किस गन से चले होंगे, तो इन सब के बारे में जब एक expert अपनी राय देता है, तो उन्हें bell stick expert कहा जाता है, और पाइदा trained docs होते हैं, दक्ष होते हैं, वो अपने काम में expert होते हैं, उनका साहरा लिया जाता है, तो उनके behavior को analyze करके उनका trainer जो भी एक opinion देता है, वो इसमें यहां पर relevant माने जाएंगे, लेकिन इसमें भी अबदुल्रजाक versus state of महराष्ट के case में ऐसा कहा गया था, कि इन evidences को इन proofs को भी पूरी तरह soul basis नहीं माना जाना चाहिए, बाकी के facts और circumstances को ध्यान में रख के ही code को यह कोई फैसा देना चाहिए, कोई decree कभी कभी कुछ cases में ऐसा होता है, कि उन dogs के behavior भी ऐसे होते हैं, जो पहचान में नहीं आते हैं, उनको recognize किया जाना, उनको analyze किया जाना सं अच्छे से समझ में आगे होंगे, बाकी के loss related videos, points और topics के लिए बने रहे हमाएं साथ, नमस्क्राइब